दोस्तो आज आप जानेगे दुनिया में चडिया के द्वारा बनाएगे आलिशान गर तो बिना टाइम को आएं वीडियो का श्री गनेश करते हैं नमबर एक पर है बवर वर्ड नेस्ट ऐसा आर्टिश पक्षी जो इनसानों की तरह घर सजाने का शौक रखता है यह पक्षी अपना घोंसला जनी जमीन पर बनाते है लेकिन इतने सुन्दर होते है कि आप सोच में डूब जाएंगे कि जमीन पर इतना सुन्दर घोंसला कैसे बना सकता है यहाँ पक्षी भी अपने घोंसले को बनाने के लिए आम पक्षी की तरह पतली सूखी लकड़ी का परियोग करते है जब इनका घर बन कर त्यार हो जाता है तो फूल पत्यों से अपना घर सजाते है इन्हें जो भी चीज मिलती है उसे अपने घोंसले में सजा देते है नमबर दो पर है शोशल बीवर बर्ड नेस्ट यहाँ अफरीका में पाए जाने वाला यहाँ एक पक्षी है घोंसले को दे कर लगता है कि एक पक्षियों का जिला ही समाया हुआ है दुनिया के सबसे बड़े घोंसले में इनका नाम शामिल किया जाता है इन पक्षियों की खास बात यह है कि ग्रूप में पक्षी घोंसले को बनाने में मदद करते है यानि की फुल टू भायचारा निबाते है इनका घोंसला इतना बड़ा होता है कि इसमें 300 से 400 बर्ड रह सकते है इन घोंसले की तकनीक की बात की करे तो यह गर्मी में ठंडे वो सर्दी में गरम रहते है नमबर तीन पर है कोमन टेलर बर्ड नेस्ट एशिया में पाए जाने वाला यह पक्षी ज़्यादातर टाइम पेड़ों पर ही बिताता है यह पक्षी अपना घोंसला हरी पत्यों को चुन कर इस तरह बुनाई करते है ना तो उसे शेव बिगड़े और ना ही पत्तो का कलर पोदे के फाइवर या फिर कीडों से मिलने वाला रेशम से इन पत्तों को बारिकी से अनोखा सुन्दर घोंसला बनाते है यह बर्ड अपने घोंसले में सोस से दो सो टांके लगा कर अपना घर बनाते है ताकि वह बहारी पक्षियों से सुरक्षित रह सके इन घोंसलों को बनाने में पक्षियों को दो से तीन दिन का समय लगता है नमबर चार पर रहे एल फूल नेस्ट यह देखने में तो उल्लू की तरह होते है लेकिन यह अपना घोंसला कांटेदार केक्टस के पोधों के अंदर बनाते है जो देखने में बिल्कुल भी नॉर्मल घोंसले की तरह नहीं होता क्योंकि यह केक्टस को खोध कर अपना बिल बनाते है इसी के बाद अपने अंडे देते है गोंसला बाकी उल्लों के मुकावले काफी सुरक्षित वो अरामदायक माना जाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करे ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब करे